नमस्कार, स्वागत है झारखंड की फटाफट ताजा बड़ी खबरों में। पहली बड़ी खबर, झारखंड में अगले तीन दिनों तक भीषण गर्मी और हीट वेव को लेकर येलो अलर्ट जारी। झारखंड में अगले तीन दिनों तक भीषण गर्मी और हीट वेव को लेकर येलो अलर्ट जारी किया गया है। बता दें कि इस बीच अधिकतम तापमान में दो से तीन डिग्री सेल्सियस की वृद्धि हो सकती है। साथ ही पलामू, गढ़वा और आसपास के इलाकों को छोड़कर झारखंड के कुछ इलाकों के मौसम में बदलाव होने का अनुमान है। हालांकि मानसून के सीजन में आमतौर पर झारखंड में 15 से 20 जून के बीच बारिश शुरू होती है। इस बार मानसून के दो दिन विलंब आने की संभावना है। झारखंड में साल दर साल गर्मी तेजी से बढ़ रही है। जून के प्रथम सप्ताह में पिछले तीन साल में इसमें वृद्धि हो रही है। गत साल, जी हां, गत सात साल की बात करें तो पारा चार से पाँच डिग्री बढ़ा है। पिछले तीन साल से पारा चालीस से पैंतालीस डिग्री रहा है। हालांकि इससे पहले झारखंड के विभिन्न इलाकों का तापमान पैंतालीस से, जी हां, पैंतालीस से चालीस डिग्री रहता था। झारखंड में एक महीने बाद आयोजित होगी झारखंड शिक्षक पात्रता परीक्षा। झारखंड में आठ साल बाद जुलाई अगस्त में जेटेट यानी झारखंड शिक्षक पात्रता परीक्षा आयोजित हो सकेगी। खबर है कि स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग की ओर से संशोधित नियमावली का नोटिफिकेशन जारी करने के बाद झारखंड एकेडमिक काउंसिल यानी जैक जेटेट के आयोजन को लेकर शेड्यूल जारी करेगा। बता दें कि झारखंड शिक्षक पात्रता परीक्षा के लिए 16 मार्च 2024 को ही झारखंड कैबिनेट ने नियमावली में संशोधन किया था। बता दें कि लोकसभा चुनाव को लेकर इसी दिन आचार संहिता लग जाने के कारण इसका नोटिफिकेशन जारी नहीं हो सका। बता दें कि इसमें इसमें 2016 के बाद बीएड और डीएलएड करने वाले छात्र छात्राएं शामिल हो सकेंगे। स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग ने इसे तैयार रखा है और अगले सप्ताह तक इसके नोटिफिकेशन जारी होने की संभावना है। आज लेंगे नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री पद की शपथ। राष्ट्रपति में, जी हां, राष्ट्रपति राष्ट्रपति भवन में 9 जून को शाम सवा सात बजे होने वाले भव्य शपथ ग्रहण समारोह की तैयारियां लगभग पूरी हो गई हैं। खबर है कि राष्ट्रपति भवन के फोर कोर्ट को भव्य तरीके से सजाया संवारा गया है। फोर कोर्ट में एक विशेष मंच तैयार किया गया है, जहां प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तीसरी बार पीएम पद के तौर पर शपथ लेंगे। सीपीडब्ल्यूडी केंद्रीय एजेंसी की देखरेख में पूरे परिसर को विशेष फूलों और सजावटी पौधों से सजाया गया है। ऐतिहासिक राष्ट्रपति भवन की इमारत को विशेष रंग बिरंगी लाइटों से सजाया गया है। विशिष्ट मेहमानों के स्वागत के लिए रेड कॉर्पोरेट्स भी लगाए गए हैं। मीडिया की खबरों को माने तो 8000 से, जी हां, 8000 मेहमान इस ऐतिहासिक आयोजन में शामिल होंगे। 2014 और 2019 में भी नरेंद्र मोदी ने राष्ट्रपति भवन के फोर कोर्ट में ही एक भव्य कार्यक्रम में प्रधानमंत्री के तौर पर शपथ लिया था। पारा शिक्षक आकलन परीक्षा में दिव्यांग पारा शिक्षकों को मिलेगा पाँच प्रतिशत की छूट। झारखंड में अगर सब कुछ ठीक ठाक रहा तो दिव्यांग सहायक शिक्षकों को आकलन परीक्षा में पाँच प्रतिशत की छूट दी जाएगी, यानी S C S T O B C की तर्ज पर दिव्यांग पारा शिक्षक भी पैंतीस प्रतिशत अंक लाने पर उत्तीर्ण हो जाएंगे। बता दें कि सरकार इसके लिए नियमावली में संशोधन की तैयारी कर रही है। नियमावली संशोधन के बाद दूसरी आकलन परीक्षा का शेड्यूल जारी होगा। बता दें कि जैक यानी झारखंड एकेडमिक काउंसिल ने स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग को नियमावली में संशोधन का प्रस्ताव दे दिया है। बता दें कि पहली आकलन परीक्षा में सामान्य वर्ग के पारा शिक्षकों के लिए 40 प्रतिशत अंक अनिवार्य था। वहीं दिव्यांगों के लिए अलग से कोई प्रावधान नहीं था, उन्हें भी कम से कम 40 प्रतिशत अंक लाना अनिवार्य था। फ्लोर लेवल तय करेगी श्रमिकों के लिए केंद्र सरकार। असंगठित सेक्टर में काम कर रहे श्रमिकों के लिए केंद्र सरकार न्यूनतम मजदूरी का एक फ्लोर स्तर तय करने जा रही है। खबर है कि श्रम मंत्रालय इसकी तैयारी में जुट गया है। सभी राज्यों के लिए इस फ्लोर स्तर के हिसाब से न्यूनतम मजदूरी देना अनिवार्य होगा। अभी राज्य केंद्र सरकार की न्यूनतम मजदूरी के फ्लोर लेवल को मानने के लिए बाध्य नहीं है, क्योंकि श्रम संबंधी विषय संविधान की समवर्ती सूची में शामिल है। इसलिए केंद्र व राज्य दोनों ही अपनी अपनी सुविधा के अनुसार न्यूनतम मजदूरी तय करते हैं। खबर है कि केंद्र सरकार के इस कदम से लगभग 50 करोड़ असंगठित सेक्टर के श्रमिकों को फायदा मिल सकता है। सीबीएसई सप्लीमेंट्री एग्जाम 2024 दसवीं बारहवीं की टेंटेटिव डेट शीट जारी। सीबीएसई यानी केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड ने कक्षा दसवीं और कक्षा बारहवीं की सप्लीमेंट्री एग्जाम 2024 के लिए टेंटेटिव डेट शीट जारी कर दी है। वैसे छात्र जिन्होंने सीबीएसई दसवीं बारहवीं की सप्लीमेंट्री एग्जाम के लिए आवेदन किया है, वे सीबीएसई की official C B S E dot G O V dot I N पर विजिट कर supplementary exam time table check और डाउनलोड कर सकते हैं। सीबीएसई बोर्ड के अनुसार छात्रों को उन विषयों का चयन करने में मदद करने के लिए टेंटेटिव डेट शीट जारी की गई है, जिसमें वे शामिल होना चाहते हैं। फाइनल डेट शीट एलओसी जमा करने की अंतिम तिथि के बाद जारी की जाएगी। समय सारणी के अनुसार सीबीएसई कक्षा बारहवीं की सप्लीमेंट्री एग्जाम सोमवार 15 जुलाई को आयोजित किया जाएगा। पेपर की लंबाई के आधार पर परीक्षा सुबह साढ़े दस बजे से दोपहर डेढ़ बजे तक या सुबह साढ़े दस बजे से दोपहर साढ़े बारह बजे तक आयोजित की जाएगी।
हाईवे पर खत्म होंगे टोल प्लाजा, फास्टैग से सैटेलाइट काटेगा पैसा। अब नेशनल हाईवे और एक्सप्रेस वे पर टोल प्लाजा का झंझट जल्द ही समाप्त होने वाला है। खबर है कि सरकार जल्द ही सैटेलाइट आधारित इलेक्ट्रॉनिक टोल संग्रह सिस्टम को लागू करने के मूड में है। इसके लिए भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण यानी एनएचएआई ने उपग्रह आधारित इलेक्ट्रॉनिक टोल संग्रह प्रणाली को लागू करने के लिए दुनिया भर से ईओआई आमंत्रित किए हैं। ग्लोबल नेविगेशन सैटेलाइट सिस्टम यानी जीएनएसएस पर आधारित इस व्यवस्था से राष्ट्रीय राजमार्गों पर चलने वाले वाहनों को सीमलेस टोल संग्रह हो सकेगा। खबरों की माने तो ग्लोबल नेविगेशन सैटेलाइट सिस्टम पर आधारित इस व्यवस्था से राष्ट्रीय राजमार्गों पर चलने वाले वाहनों को निर्बाध टोल संग्रह अनुभव मिलेगा। सरकार ने दी वार्निंग, एंड्रॉयड यूजर्स हो जाएं सावधान, कभी भी हो सकता है आपका phone hack. Indian computer emergency response team यानी सीईआरटी ने हाल ही में एक वार्निंग जारी की है और यह चेतावनी खासतौर पर एंड्रॉयड यूजर्स के लिए जारी की है, चाहे वह एंड्रॉयड फ़ोन यूज कर रहे हों या फिर एंड्रॉयड टैबलेट। बता दें कि सीआरटी आईएन इलेक्ट्रॉनिक और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय ministry of electronics and information technology के अंतर्गत आता है। सीईआरटी की माने तो एंड्रॉयड ओएस में कई खामियां पाई गई हैं और इसको इस्तेमाल कर हैकर आपके फ़ोन से ज़रूरी जानकारी और डेटा को निकाल सकते हैं। ऐसे में जानना ज़रूरी है कि इनमें कौन-कौन से एंड्रॉयड वर्जन को ख़तरा है। इसमें एंड्रॉयड 12, एंड्रॉयड 12L, Android 13 और एंड्रॉयड 14 भी शामिल हैं। सीईआरटी की माने तो यह परेशानी एंड्रॉयड में framework system, Google Play system updates, kernel, ARM components, imagination technology और क्वालकॉम के क्लोज्ड सोर्स कंपोनेंट्स में खामियां के कारण से है। नीट परीक्षा में कोई धांधली नहीं, फिर भी होगा दोबारा एग्जाम। शिक्षा मंत्रालय ने 8 जून को प्रेस कॉन्फ्रेंस कर राष्ट्रीय पात्रता सह प्रवेश परीक्षा स्नातक नीट यूजी 2024 में पेपर लीक और कथित अनियमितताओं के विवादों को संबोधित किया। खबर है कि उच्च शिक्षा सचिव के संजय मूर्ति ने आश्वासन दिया है कि परीक्षा संक्षिप्त, ईमानदारी और निष्पक्ष प्रक्रिया के साथ साथ आयोजित की गई थी। उन्होंने कहा कि मेडिकल प्रवेश परीक्षा के संचालन में कोई समझौता नहीं किया गया है। इस सवाल का जवाब देते हुए कि क्या एनटीए दूसरी बार नीट यूजी 2024।
आयोजित करेगा। मूर्ति ने जवाब दिया कि अनियमितताओं के मुद्दे का विश्लेषण करने के लिए एक समिति बनाई गई है। उच्च शिक्षा सचिव ने कहा कि लगभग 23 लाख छात्र परीक्षा में शामिल हुए थे। इनमें से केवल 1600 उम्मीदवार जिन्होंने छह केंद्रों में परीक्षा दी थी, विवाद से प्रभावित हुए हैं। हम अभी भी इस बात की जांच कर रहे हैं कि परीक्षा फिर से आयोजित की जाए या नहीं। एक शिकायत निवारण समिति निष्कर्ष साझा करेगी, जिसके बाद निर्णय निर्णय लिया जाएगा। महिलाओं की शादी की उम्र बढ़ाने के लिए लाया गया विधेयक हुआ खत्म। सत्रहवीं लोकसभा का कार्यकाल समाप्त होने के साथ ही पुरुषों और महिलाओं के लिए विवाह की उम्र में समानता लाने वाला विधेयक अब खत्म हो गया। बाल विवाह निषेध संशोधन विधेयक 2021 को लोकसभा में 2021 में पेश किया गया था। इसके बाद इस विधेयक को शिक्षा, महिला बच्चे, युवा और खेल संबंधी अस्थायी समिति के पास भेजा गया था। इसे लेकर अस्थायी समिति को समय समय पर कई विस्तार प्राप्त हुए। कानून और संविधान के प्रावधानों का हवाला देते हुए पूर्व लोकसभा महासचिव और संविधान विशेषज्ञ पीडीटी आचार्य ने कहा कि सत्रहवीं लोकसभा का कार्यकाल खत्म होने के साथ ही यह विधेयक समाप्त हो गया। बता दें कि इस विधेयक का मुख्य उद्देश्य महिलाओं की शादी की न्यूनतम आयु को बढ़ाकर 21 वर्ष करने के साथ बाल विवाह निषेध अधिनियम 2006 में संशोधन करना है।